नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके और हमारे YouTube channel Viju Baba infotech पर। मैं विजय धाकड़ आप सभी का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, इस समय जो है प्याज में एक भयंकर जो है बीमारी यहाँ पर आ रही है, जिसके कारण पत्ते प्याज के सूखने लग गए हैं और प्याज की जो ग्रोथ है एकदम से रुक गई है। दोस्तों, काफ़ी खेतों में मैं गया हूँ, काफ़ी किसानों की ये समस्या है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ टॉनिक, कुछ प्रोडक्ट मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि हम एक फंगिसाइड की यहाँ पर बात करेंगे, एक टॉनिक की बात करेंगे, वहीं दोस्तों यहाँ पर थ्रिप्स को भी कंट्रोल करना है। तो आइए हम यहाँ पर एक डोज आपको बताते हैं जिसका काफ़ी हद तक हमें रिजल्ट मिला है, क्योंकि ये समस्या है हमारे खेत पर भी हमें देखने को मिली थी, लेकिन हमने समय रहते इसका जो है ट्रीटमेंट किया था और काफ़ी अच्छे रिजल्ट हमें यहाँ पर देखने को मिले हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इस साल जो है उत्पादन पर निश्चित तौर पर प्रभाव यहाँ पर पड़ने वाला है। जैसा कि देसी प्याज की हम बात कर रहे हैं 2022 साल की, तो यहाँ पर उत्पादन औसत से 10 से 15 क्विंटल प्रति बीघे या हम कह सकते हैं प्रति एकड़ की बात करें तो लगभग 25 क्विंटल तक जो है उत्पादन कम होने के चांसेस यहाँ पर बताए जा रहे हैं। अब दोस्तों फाइनल आंकड़े जो है हार्वेस्टिंग के समय हम आपको बता देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, जो मैं यहाँ पर आपको प्रोडक्ट बता रहा हूँ, जो डोज मैं आपको बता रहा हूँ, ये डोज 25 दिसंबर के बाद जिन प्याज की रोपाई हुई थी या जिन किसानों ने 25 दिसंबर के बाद जो अपने प्याज लगाए थे उन सभी किसान भाइयों के लिए है। उसके पहले अगर आपके प्याज हैं तो फिर यहाँ पर ये कोई भी काम करने वाला नहीं है, क्योंकि दोस्तों लगभग हार्वेस्टिंग का समय हो गया है और 110 दिन के बाद लगभग हम जो है यहाँ पर सिंचाई करना बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर 100 दिन से अंदर अगर प्याज जिसके चल रहे हैं तो उनके पास अभी भी समय है। यहाँ पर जो मैं आपको डोज बता रहा हूँ जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं हम 250 लीटर साफ पानी की, और ठंडा पानी यहाँ पर होना चाहिए। वहीं दोस्तों उसमें सिलिकॉन बेस्ड चिप को आपको ले लेना है। इसके बाद सबसे पहले जो यहाँ पर प्रोडक्ट हमें लेना है वो लेना है यहाँ पर एसीफेट, अडामा कंपनी का एसीमेन के नाम से आता है। उसको 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप लीजिएगा। उसको क्रॉस कीजिएगा यहाँ पर पॉलिश से, जिसमें इमिडा और फिप्रोनिल करीबन 40-40 परसेंट आता है। घरडा केमिकल्स के द्वारा बनाया गया है पॉलिश। बहुत अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिले थे गर्मियों के समय में। 80 ग्राम प्रति एकड़ आप उसको लीजिएगा। वहीं दोस्तों तीसरे नंबर की सबसे महत्वपूर्ण जो है फंगिसाइड है यहाँ पर अडामा इंडिया कंपनी लिमिटेड का बनाया हुआ मीराडोर करके एक फंगिसाइड आता है, जिसमें एजोक्स्ट्रोबिन तेईस परसेंट ऐसी फॉर्म में आता है, जो बहुत ही अच्छा कार्य करेगा इस समय जो यहाँ पर बीमारी हमें देखने को मिल रही है। करीबन 150 एम एल प्रति एकड़ हमें यहाँ पर लेना है। इसके बाद दोस्तों एक टॉनिक यहाँ पर लेना है जिसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है और जिसको प्रयोग करने से, जिसका स्प्रे करने से आपके प्याज जो है कुछ ही दिन में हरे भरे हो सकते हैं, नई पत्तियां भी निकल सकती हैं अगर वातावरण सही साट रहा तो। तो यहाँ पर हम बात करते हैं चौथे नंबर पर फ्लेमबर्ज टॉनिक आता है, अडामा इंडिया कंपनी लिमिटेड बनाती है, काफ़ी अच्छा टॉनिक है। करीबन अट्ठारह प्रकार की एमिनो एसिड से जो है बना हुआ है। बहुत ही अच्छा यहाँ पर जो है हरासपन अपने को प्याज में लाकर देगा, जिससे पौधा अच्छे से भोजन बनाएगा और जो रुकी हुई ग्रोथ है वो बढ़ जाएगी। दोस्तों फ्लेमवर्स टॉनिक का जो डोज है वो हमें रखना है 300 सौ प्रति एकड़ के आधार पर। दोस्तों ये कुछ कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताए हैं। अगर आप ये स्प्रे करते हैं लगभग 100 से 105 दिन के अंतर्गत भी आप अगर स्प्रे करते हैं अपने प्याज फसल पे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको दो से तीन दिन में देखने को मिल जाएंगे। उससे महत्वपूर्ण बात दोस्तों यहाँ पर ये हो जाती है कि आपको सिंचाई का समय रात में, सुबह में या फिर शाम को रखना है। दिन में बिल्कुल भी सिंचाई अभी प्याज में नहीं करना है, वरना आपकी प्याज जो है ख़राब हो सकते हैं। सो किसान भाइयों, मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में एक नए लेटेस्ट जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।